सुखमापतितम सेव्यम दुखमापतितम तथा चक्रवत परिवर्तन्ते दुखानि च सुखानि च। नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं आपके सवालों का जवाब लेकर, यानी sawal aapke jawab hamare. एक से बढ़कर के एक जो प्रश्न आप सभी दर्शकों ने किए हैं, आइए उन प्रश्नों का जवाब देना प्रारंभ करता हूं अपने ज्ञानानुसार, अपने सामर्थ्यानुसार। सुखमापतितम सेव्यम, जिस प्रकार हम सुख का सेवन करते हैं, दुखमापतितम तथा, शास्त्रकार कहते हैं कि दुख का भी सेवन उसी प्रकार करना चाहिए। क्यों? क्योंकि चक्रवत परिवर्तनते, ये चक्र के समान, चक्के के समान परिवर्तित हो रहा है। कभी दुख तो कभी सुख, कभी दुख तो कभी सुख, कभी सुख तो कभी दुख, ये लगा रहेगा, ये चक्र चलता रहेगा और दोनों को चाहिए। एक और बात, जब हम दुख को पाने के लिए कोई विशेष प्रयोग नहीं करते तो वैसे ही हमें सुख को पाने के लिए भी कोई विशेष प्रयत्न करने की आवश्यकता नहीं होती, वो स्वतः ही आ जाता है। बस हमें धीरता और गंभीरता के साथ, बड़े प्रेम के साथ, ईमानदारी के साथ दुख का भोग करना होता है। जब हम प्रेम से दुख का भोग करते हैं तो सुख स्वतः चल करके आ जाता है। चलिए बिना विलंब किए आप सभी दर्शकों के जो प्रश्न हैं एक एक करके उन प्रश्नों को मैं ले लेता हूं। सबसे पहला प्रश्न है निशा सिंह जी का। इन्होंने पूछा है, मां लक्ष्मी का ऐसा मंत्र बताइए जिससे दैनिक हवन में आहुति दी जा सके। श्री सूक्त से बढ़िया कोई मंत्र ही नहीं है। मैंने बताया था उसका मंत्र, श्री सूक्त का मंत्र काम सोस्मिताम हिरण्य प्राकारा माद्राम जलंतिम, इस मंत्र से आप आहुति दीजिए, मां की कृपा दिखाई पड़ जाएगी। तो ये तो अत्यंत श्रेष्ठ, मैंने पूर्व में इसका प्रयोग बता रखा है। दीपक झा जी ने पूछा है, क्या सात्विक तंत्र साधना करना उचित है? जैसे हमारे समाज में तंत्र को लेकर के गलत अफवाह फैली है, तंत्र के बारे में निसंदेह लोग नहीं जानते, इसलिए बिल्कुल सात्विक तांत्रिक साधना की जा सकती है और बड़े प्रेम से की जा सकती है। तंत्र अपने आप में अत्यंत श्रेष्ठ है, तंत्र अपने आप में अत्यंत श्रेष्ठ है, बिल्कुल किया जा सकता है। अक्की, ये नाम है इनका, अक्की एन, जो भी हो, इन्होंने प्रश्न पूछा है, क्या दस महाविद्या साधना के लिए guru diksha जरूरी है? मैंने सुना है कि इनकी साधनाएं प्रचंड तीव्र होती हैं, अतः इनकी साधना गुरु के सानिध्य में ही करना चाहिए। देखिए, इसमें कहीं कोई संशय नहीं कि जब भी कोई साधना, ऐसी साधना आप करते हैं जिसमें आपकी कामना कोई बहुत बड़ी कामना हो और आपको शीघ्र ही उसका परिणाम देखना होता है, तो हां, इसमें कहीं कोई संशय नहीं कि गुरु की सन्निधि में जब आप ऐसे प्रयोग करते हैं तो उसका शीघ्र और श्रेष्ठ परिणाम आपको प्राप्त हो जाता है, क्योंकि ये वैसे ही है जैसे एक व्यक्ति बिजली के तार को छुए हुए है और आपने जाकर के उनको छू लिया तो आपको भी बराबर का हिस्सेदारी आपको मिलेगी, उसमें करंट का झटका आपको भी उतना लगेगा। तो बस वैसे ही है। तो कोई गुरु उनकी सन्निधि में अगर किया जाए तो निसंदेह, विशेषकर अगर उन्होंने खुद भी साधना की हो तो विशेष रूप से आपको शीघ्र सफलता मिल जाएगी। हां, इसका यह मतलब नहीं है कि ऐसा कोई करना चाहे तो तंत्र प्रयोग मंत्र प्रयोग नहीं कर सकता। याद रखिए, समझिए इस चीज को, उदाहरण से समझिए कि रोटी बनाना एक प्रयोग है। अब अगर आप किसी जानकार की देखरेख में रोटी बनाना सीखते हैं तो वो सुंदर बनाने की प्रक्रिया बनाएगा, कितने आटा में पानी डालना है, गूंथते समय कैसे कितने देर के लिए आटा को छोड़ दीजिए और फिर इसके बाद रोटी बनाने की प्रक्रिया करिए। लेकिन अगर आपने सामान्य भी, आपको ज्यादा कुछ नहीं आता, आटे को गूंथा और टेढ़ा मेढ़ा ही रोटी बना लिया, तो क्या वो रोटी पेट नहीं भर देगा? बिल्कुल भरेगा। लेकिन यही बातें कहीं-कहीं काम कम करती हैं। जैसे वाहन चलाना, अगर किसी देखरेख की आप किसी जानकार की देखरेख में वाहन चलाना सीखेंगे तो अच्छा होगा, अकेले करने जाएंगे तो दुर्घटना की संभावना अधिक होती है। तो हां, जब बहुत तीव्र और उग्र साधना करनी हो, नोट करिए, बहुत तीव्र और उग्र साधना करनी हो, जहां किसी व्यक्ति विशेष का नुकसान या कुछ विशेष प्रयोजन होता है, तो वहां पर किसी के संरक्षण में करना अत्यंत आवश्यक हो जाता है। लेकिन कामना सामान्य है रोटी बनाने जैसी, पेट भरना, नोट करिए, मैंने दोनों उदाहरण देकर के समझा दिया है कि कामना रोटी पकाने पका करके पेट भरने जैसी है, सामान्य मेरी कोई कामना है, उसके लिए आप बिल्कुल अकेले कर सकते हैं, किसी के देखरेख की आवश्यकता नहीं है। दुर्गेश सिंह जी ने पूछा है, माला जप करते समय अगर हाथ से छूट जाए तो जप को आगे कैसे पूरा करें? कुछ नहीं, माला फिर से शुरू करिए, जप जहां से छूट गया उसको समाप्त और फिर से शुरू करिए। और अगर जप की माला टूट कर बिखर जाए, अगर जप करते समय टूटे तो यह इसे अपशकुन माना गया है, परंतु ऐसे टूट जाए तो उसे पिरो सकते हैं। हाँ हाँ बिल्कुल पिरो लीजिए, माला से क्या करना, जाकर उसको ठीक करा लीजिए। विश्वनाथ बेजो जी ने पूछा है, जप साधना में मंत्रों की गिनती के लिए कर माला या मनके की माला दोनों में से कौन सा उत्तम है? जी दोनों उत्तम है। तथा यह बताने की कृपा करें कि कर माला में सभी प्रकार के मंत्रों का जप किया जा सकता है? जी हां, बिल्कुल किया जा सकता है। देवी मंत्र साधना की करमाला अलग होती है और देवताओं के करमाला की साधना बस उंगलियों पर थोड़ा सा बदल जाता है, और तो कुछ नहीं, बिल्कुल की जा सकती है, कोई मना ही नहीं। बड़े प्रेम से आप सारे मंत्र करमाला पर जप सकते हैं। रूबी अमित जी ने पूछा है, मेरे दादाजी को चार वर्ष हो गए मृत्यु हुए और मैं उनकी नातिन, क्या उनके निमित्त कुछ दान पुण्य कर सकती हूं? और मेरा किया गया दान कौन है जो उन तक पहुंचेगा, क्योंकि वह मुझे स्वप्न में अक्सर दिखाई देते हैं अलग अलग अवस्था में। आप उनकी पोती हैं, नातिन तो आप उनकी नहीं हो सकती हैं, पोती हैं उनकी आप। बिल्कुल आप उनके लिए जो करना चाहें आप कर सकती हैं, दान पुण्य जो भी हो उनके नाम से, उनके लिए, उनके निमित्त जाकर के मंदिर में ब्राह्मणों को देना, मंदिर में कुछ देना इत्यादि आप जरूर करिए। हाँ, ये प्रश्न देखिए, ये है उम्मेद सिंह सोढ़ा जी। ये उम्मेद सिंह सोढ़ा जी आप बड़े बुद्धिमान व्यक्ति हैं, और दिन तो नहीं, आज इन्होंने सुबह सुबह नमस्कार भेज दिया था व्हाट्सएप पर, वो भी मैं देखता रहता हूं, तो कौन कितना क्या सोचता है उतना तो मैं समझ लेता हूं। पिछले दो चार दस दिनों से बार बार आप इस प्रश्न को दे रहे थे, मैं छोड़ रहा था क्योंकि यहां से क्या होता है कि कई बार इन प्रश्नों को सभी लोग सुनते हैं, बच्चे भी सुन रहे होते हैं, मैं कोई अश्लील बात तो नहीं करता, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी बातें भी ना हो जाएं तो इस प्रश्न को देख करके भी मैं छोड़ दे रहा था। वैसे ये प्रश्न आपको समझ में आ जाना चाहिए था, पर नहीं समझ में आया, आप बार बार पूछ रहे हैं इसको। चलिए मैं बता देता हूं, इस प्रश्न में वैसा कुछ है नहीं। बड़ा लंबा प्रश्न लिखा है इन्होंने, पढ़ देता हूं दो मिनट में। इन्होंने लिखा है कि जैसा आप कहते हैं कि स्त्रियों को gayatri mantra जपने की मनाही की गई है शास्त्रों में, जैसा कि आपने कुछ दिन पहले रजस्वला स्त्रियों के बारे में बेहतरीन तर्क देकर के समझा करके समाज में फैली गलत धारणा और कुंठित मानसिकता को एक नई दिशा में सोचने की राह दिखाई, उसी क्रम में आ, मेरा यह प्रश्न है कि शास्त्रों और उनके विद्वानों और लोक व्यवहार में gayatri mantra पढ़ने की स्त्रियों की मनाही है, लेकिन यह मंत्र तो स्वयं मां गायत्री का मंत्र है, फिर एक स्त्री प्रधान का मंत्र होने के बावजूद भी स्त्रियों की मनाही क्यों? आपके कहने अनुसार माना कि मंत्र में असीम ऊर्जा है, जिससे कम उम्र की स्त्रियों को अपने से जपने से उनके गर्भ में पलने वाले भ्रूण को क्षति पहुंचने की प्रबल संभावना रहती है, लेकिन जब वेदों का सार मां गायत्री जब जपा जाएगा तो ऊर्जा रूपांतरित भी तो होगी, वह मंत्र उसकी रक्षा कवच बनेगा, फिर कैसे भ्रूण नष्ट होगा? तो आपके कहनुसार आत्मा न स्त्री है ना पुरुष, फिर यह भेदभाव क्यों? देखिए, सबसे पहले तो बता दूं कि gayatri mantra जपने में और यहां पर आत्मा का कोई लेना देना नहीं, क्योंकि संतानोत्पत्ति शरीर करता है, आत्मा से संतान का कोई लेना देना नहीं। लेकिन ये सवाल क्यों नहीं आपके समझ में आ गया? इस सवाल में ऐसा कुछ भी नहीं है जो एक बार में बड़ी सरलता और सहजता से न समझ में आ जाए। शायद ये इसलिए नहीं समझ में आया कि आपने gayatri mantra को या तो हल्का में लिया, gayatri mantra को या तो आपने हल्के में लिया, या gayatri mantra के अर्थ को समझ करके उसको नजरअंदाज किया। दोनों ही अवस्थाओं में आपको इस प्रश्न का जवाब मुझसे पूछना पड़ रहा है। सबसे पहले तो यह जानिए कि हमारे ऋषियों ने gayatri mantra सुनने की मनाही की, मैं तो अचंभित हूं, यानी वो कितना महत्व देते थे gayatri mantra को, पहले ये जानिए। उनकी नजर में gayatri mantra की महत्ता कितनी थी कि सुनने तक की मनाही करी। आप इस बात को जरा समझिए। अब आ जाते हैं, आपने जितनी बातें कही हैं, गर्भ भ्रूण इत्यादि इत्यादि इत्यादि। उमेद साहब, आप शादीशुदा हैं, बच्चे भी आपके हैं, बच्चे ऐसे थोड़ी हो जाते हैं हवा में, दो लोगों के संसर्ग से होते हैं। gayatri mantra का अर्थ है मेरी बुद्धि को सत्य की ओर ले चलो। और सत्य क्या है? और सत्य क्या है? सत्य है इस मोह से दूर करना। और संतान क्या है? संतान सबसे बड़ा मोह है। संतान से बड़ा कोई मोह हो ही नहीं सकता। यह सबसे बड़ा मोह है। इस मोह से दूर करने की बात बार बार आप मंत्र में जप रहे हैं, आप नहीं समझ पा रहे हैं इस चीज को। यही तो कहा, मोह निशा जग सोवनिहारा, देखा स्वप्न अनेक प्रकारा। मोह निशा में हम सो रहे हैं और उस मोह निशा में संतान रूपी मोह सबसे ज्यादा है। एक प्रश्न खड़ा हो जाता है यहां पर कि gayatri mantra जब कोई महिला जपे तो ठीक है, मोह भी हो, मैं इस बात को बड़ा प्रेम से समझा देता हूं। पहले तो ये लाइन समझ लीजिए, पूरा कर लीजिए। जब महिला बार बार इस चीज को, विशेष करके वो अभी शुरुआती दौर की हो, गर्भधारण की स्थिति की हो, वो उसको विरक्ति आने लगेगी। और जब विरक्ति आने लगेगी तो वो पुरुष से दूर होने लगेगी। और जब वो पुरुष से दूर, मतलब हम जहां सोच नहीं सकते हमारे ऋषि वहां पहुंचे हुए थे। हम जहां पहुंच नहीं सकते वो वहां पहुंचे हुए थे। देखिए वो कितनी आगे की लाइनों को सोच लिए थे। अब सोचिए इसको, अब जब स्त्री विरक्त होगी तो वो पुरुष से दूर होगी। स्त्रियों की अपेक्षा पुरुष थोड़े अलग होते हैं, उनके स्वभाव में सहनशीलता बड़ी कम होती है। तो जब उनकी स्त्री उनसे दूर होगी तो वो बाहर जाएंगे, गलत कार्य करने लगेंगे, समाज में पूरी तरह से स्थिति विभत्स हो जाएगी। निसंदेह इसका यह मतलब नहीं कि समाज में विभत्स स्थिति नहीं है, है, परंतु आप क्या कर सकते हैं? आप बांधने का ही तो प्रयत्न कर सकते हैं ना, इससे ज्यादा तो आप कुछ नहीं कर सकते। जब आप कानून बनाते हैं तो क्या सोच के बनाते हैं कि जब मैं कानून बना दिया तो अब गलतियां नहीं होंगी? नहीं, कानून बनाने वाला जानता है कि कानून इसलिए बनाया जा रहा है कि इस कानून में लोग फंसेंगे। कानून बनाने वाला जानता, जानता है कि कानून को जान करके लोग गलती करना बंद कर देंगे। अभी अभी चार लोगों को फांसी दी गई तो क्या अब बलात्कार बंद हो गया? नहीं होगा। तो सबसे पहले अपने से वो जो कर सकते थे उन्होंने किया। स्त्री को माया का सबसे बड़ा स्वरूप कहा गया। ध्यान से सुनिए सब, सब, सब विषय को। और भगवान विष्णु को मायापति। अब ये माया है और मायापति यानी परमात्मा के सबसे करीब हैं स्त्रियां। इनका मन पुरुषों की अपेक्षा कहीं ज्यादा जागृत है और ये तुरंत जागृत हो जाएंगी क्योंकि ये माया है। नारद जी के बाकी भाइयों के में देखें तो सबने शादी की नारद जी को छोड़कर। क्यों? क्योंकि नारद जी को भगवान श्री हरि विष्णु का मन कहा गया है, मन। तो मायापति का मन माया से दूर है और ये माया बहुत त्वरित गति से परमात्मा को प्राप्त कर सकती है। इसलिए अब सवाल एक यहां पर खड़ा हो जाता है। यहां दो बातें होंगी। जब स्त्री gayatri mantra अधिक मात्रा में जपेगी तो उसके अंदर विरक्ति आने लगेगी धीरे धीरे करके। विरक्ति कई प्रकार की होती है, विरक्ति कई प्रकार की होती है। पहली विरक्ति घर पति से, पति संसर्ग से। दूसरा, संतानोत्पत्ति के लिए स्त्री और पुरुष दोनों का मन एक जैसा। आपको क्या लगता है संतानोत्पत्ति में पुरुष का रोल कितना है? ना के बराबर, ना के बराबर। पूरा रोल ही स्त्री का है, सब कुछ स्त्री का है। एक विरक्त स्त्री पुरुष के दबाव में अगर संबंध बनाए भी तो या तो गर्भ नहीं होगा या गर्भ की स्थिति बन नहीं पाएगी, क्योंकि यह सारा खेल स्त्री के मन का है। अब हमारे यहां sanatan dharam में संतान पैदा करना मतलब भोग के लिए कभी था ही नहीं, संतानोत्पत्ति पर ही सब कुछ टिका हुआ था। अब यहां एक प्रश्न और उत्पन्न, क्योंकि आपके प्रश्न ने काफी लंबा समय लेना है। अब यहां एक और प्रश्न खड़ा हो जाता है कि जब gayatri mantra जपी महिला, चलिए ठीक है, शुरुआत दौर में तो ऐसा हो नहीं जाएगा, धीरे धीरे अगर हो भी जाता है तो जैसा आपने कहा कि एक श्रेष्ठ मंत्र है, उस मंत्र से गर्भ की रक्षा हो जाएगी। हाँ हाँ बिल्कुल हो जाएगी। लेकिन अगर ऐसा गर्भ रक्षित होकर के कोई बालक जन्म ले भी लेता है तो वो बालक भी कहीं ना कहीं या तो उदासीन होगा या विरक्त होगा। नोट करिए, या तो वो बालक उदासीन होगा या विरक्त होगा, क्योंकि गर्भ में जब अभिमन्यु चक्रव्यूह रचना समझ सकते हैं तो इसका यह मतलब तय है कि गर्भ में पल रहा बच्चा मां बाप के हर चीज को जान जाता है, और मां के गर्भ में ही है तो मां जो करेगी उसका सीधा असर पड़ेगा, तो उसके बच्चे के अंदर ही विरक्ति आ जाएगी। अब यह सृष्टि किस लिए है?
इस सृष्टि में विवेकानंद भी आते हैं, शंकराचार्य भी आते हैं, लेकिन सारे लोग अगर विवेकानंद और शंकराचार्य हो जाएं तो ये शंकराचार्य और विवेकानंद समझाएंगे किसको? कभी आपने सोचा ये सारे विवेकानंद और शंकराचार्य हो जाएं और 32 वर्ष, वर्ष की उम्र में चल दे धरती को छोड़ के, तो इस सृष्टि को संभालेगा, इस सृष्टि में संभालने के लिए या इस सृष्टि को चलाने वाला कौन होगा? सारे ज्ञान देता ही बन जाएंगे तो ज्ञान लेने वाला कौन होगा? यानी सृष्टि का क्रम ही खराब हो जाएगा। उस क्रम को बचाने के लिए कहा मत करो, मत करो, क्योंकि तुम्हें जागृत होने के लिए बहुत लंबा प्रयत्न नहीं करना पड़ेगा। तुम जागृत हो, वहां जा गई और जागृत हो जाओगी, तो जागृत हो जाओगी तो इस सृष्टि का क्रम बिगड़ जाएगा। फिर वही बात कहूंगा, यहां पर चक्रीय सब खेल है, इसमें ऐसा कोई महत्व नहीं कि स्त्रियों के ऊपर यह दबाव बना दिया गया, ना, ऐसा कुछ नहीं है। हां, निसंदेह एक फसल को तैयार करने के लिए जितनी महत्ता बीज की, उतनी महत्ता क्षेत्र की। हमारे यहां ऐसे भी ऋषि हुए हैं जिन्होंने बिना किसी क्षेत्र के मदद के संतानोत्पत्ति करके दिखाई है। यह आश्चर्य का विषय नहीं है। यानी बिना स्त्री के भी केवल अपने वीर्य से संतान की स्थिति को बनाना, कई लोगों को अगर आश्चर्य हो रहा होगा तो इसका जवाब आपके पास आज भी है, आज भी आप ऐसा कर सकते हैं। चना, जौ, ये स्वतः वीर्य स्वतः से पैदा हो जाते हैं, इनको कई बार क्षेत्र की आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन क्षेत्र की आवश्यकता इससे कम नहीं होगी। क्षेत्र की आवश्यकता तब भी है क्योंकि इनके द्वारा जो, यानी चना, चना को जल में डाल दीजिए और निकाल दीजिए, चना में अंकुरण आ जाएगा। ये अंकुरण ही, उसका अंकुरण होना ही स्वतः स्ववीर्य से पैदा होने वाली स्थिति को दर्शा रहा है। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद उसकी शक्ति वो समाप्त हो जाएगा और वो चना धीरे धीरे सूख जाएगा। लेकिन अगर वही चना क्षेत्र में यानी पृथ्वी में बो दिया जाए तो सही समय से फलना फूलना और सही समय से अंकुरण और अंकुरण के बाद फिर से नई फसल देने के वो योग्य होगा। तो इसलिए दोनों की उपयोगिता है, विशेषकर क्षेत्र की आवश्यकता अत्यंत आवश्यक है। और क्षेत्र ही है यानी पृथ्वी भूमि ही है स्त्रियां, अगर उनको विरक्त कर दिया जाए तो ये पूरी पृथ्वी का जो बैलेंस है वो डिसबैलेंस हो जाएगा। फिर यहां पर शंकराचार्य और विवेकानंद आकर के भी कुछ नहीं कर सकते, या फिर सारे लोग वैसे ही हो जाएंगे। तो मायापति माया को बनाए रखने के लिए यह स्थिति उत्पन्न कर रहे हैं। और फिर कहा कि इसीलिए हमारे sanatan dharam ने हर वर्ण हर आश्रम की व्यवस्था की है। कितनी जबरदस्त व्यवस्था है। अब यह तो अलग बात है कि हम लोभी और स्वार्थी हैं, सो चारों वर्णों को कभी नहीं माने।
बूढ़े होकर के घर में ही लात जूता खाते मर जाते हैं, कहां जाते हैं अपने संन्यास संन्यास धर्म की ओर? कभी नहीं जाते। नहीं तो सारा क्रम बांटा हुआ है, इसी जन्म में हम सब पा सकते हैं। कोई जरूरी नहीं है कि हर घर में विवेकानंद और शंकराचार्य आए। हर घर में शंकराचार्य और विवेकानंद हैं, चारों वर्णों को जीते हुए अंत में सब कुछ पा सकते हैं वो, और समाज को भी मार्ग दे सकते हैं। यहां पर और भी कुछ बातें गर्भाधान से संबंधित है, मैंने कहा था ना इसका जवाब इसलिए मैं नहीं देना चाहता था, आज भी छोड़ रहा हूं। बस इतना तो आप समझ लीजिए, बस इतनी सी बात थी, इसके पीछे कोई बड़ा कारण नहीं था, बस इसलिए मना किया, बस इसलिए मना किया। चलते हैं आगे, और इनके प्रश्न ने जितना समय लिया अब देखते हैं जो सवाल छूटेगा वो आगे। अजय कांत मिश्रा जी ने पूछा, घर में रखी मूर्ति अगर कहीं से थोड़ा टूट जाए तो उसका क्या करें? प्रवाहित कर दीजिए। हरीश कुमार जी ने पूछा, क्या बजरंग बाण का पाठ रोज या हर मंगल और शनिवार को पढ़ना उचित है? बोला जाता है कि यह जाता है कि यह पाठ सिर्फ उर, सिर्फ और सिर्फ कठिन समय में या जब कोई दूसरा विकल्प नहीं बचता तो ही पढ़ना चाहिए। तो फिर उस समय क्यों हनुमान जी सुनेंगे? आपके नौकर हैं तो जो ये कहते हैं उनसे पूछे कि उस समय हम क्यों करें? उस समय आप करेंगे तो क्यों हनुमान जी सुनेंगे? आज से किए रहेंगे और उस दिन जब आप कष्ट में पड़ेंगे तो आपको शायद करना ही ना पड़े, हनुमान जी साथ जान जाएंगे। अब ये पता नहीं क्या क्या लोग कहते हैं कि शपथ दी जाती है वगैरह वगैरह वगैरह। शाबर मंत्र को सर्वश्रेष्ठतम इसलिए भी आज कलयुग में रखा गया और भोलेनाथ ने इसका सृजन इसलिए किया, उसमें तो इसमें तो केवल शपथ की जैसी बात दिखाई पड़ती है, वहां तो गाली है। तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल पाठ कर सकते हैं। और मैं फिर से कहूंगा कि जो किए हैं नहीं किए नहीं, मैं किया हूं और जानता हूं, कर सकते हैं। मनहर भाई पांचाल जी ने लिखा है, अगर कोई घटना अच्छी या बुरी घटने वाली है, वो आंख बंद करते ही चित्रपट की तरफ दिखने चित्रपट की तरह दिखने लगती है जागृत अवस्था में भी, तो इसका क्या मतलब है? मनहर भाई पांचाल जी, मैं आपसे मिला हुआ हूं। अगर आप अपने लिए केवल देख रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो बाकी सबके लिए देख रहे हैं तो मतलब बाबा बनने का समय आ गया है। औरों के लिए भी फिर देख ले रहे हैं तो फिर कहना ही क्या। आश्रम और मठ की तैयारी शुरू करिए, बड़ा मठ एक बन जाए, लाइन तो लगी जाएगी। <laughs> अब ये आपने जो कहा है अपने लिए आपको चित्रपट की तरह दिखाई पड़ रहा है। हालांकि ये बात सत्य है कि घटित होने वाली घटनाएं अणु अणु में व्याप्त हैं, लेकिन ये चर्म चक्षु उसको देख नहीं सकते। पर फिर भी आप कह रहे हैं तो आप ठीक ही कह रहे होंगे। अब इसका मैं क्या मतलब आपको बताऊं? जाहिर सी बात है कि देखा तो जा सकता है, हां अगर साधना उस तरह की हो जाए तो। सीमा बाग जी ने पूछा है, नवरात्र के समय कलश पर जो नारियल रखते हैं उसका क्या करें? प्रवाहित कर दीजिए। रोहित नामदेव जी ने पूछा है, किसी स्तोत्र को संस्कृत की अपेक्षा हिंदी में पढ़ा जाए तो क्या पाठ का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। भक्ति, आपकी भावना, आपकी श्रद्धा मायने रखती है। क्या हिंदी में करते हैं कि उड़िया में करते हैं कि बंगाली में करते हैं कि भोजपुरी में करते हैं, फर्क नहीं पड़ता कि संस्कृत में करते करते हैं। हाँ, देवभाषा संस्कृत है सो देवता उसको आसानी से समझेंगे, लेकिन आप भावना, वो देवता भावना समझते हैं और कुछ नहीं।
चेतन प्रजापति जी ने पूछा है, जब बड़े मंदिरों में, मंदिर में चावल को भगवान जी पर चढ़ाया जाता है तब वहां के पुजारी उस चावल को कई महीनों तक इकट्ठा करके किसी दुकान को बेच देते हैं, तो क्या यह सही कहलाता है या भगवान को चढ़ाए हुए चावल को बेचने से दुकानदार या पंडित जो की जी को दोष लगता है? देखिए, कौन सा चावल, मतलब जो अक्षत वाला चावल है, अक्षत वाला चावल तो कभी बेचने लायक हो नहीं सकता, क्योंकि वो चाहे कितना भी चढ़े बेचने योग्य नहीं होगा, चाहे मंदिर कितना भी बड़ा हो, वो खराब ही हो जाएगा। हाँ, दान वाला चावल है अगर, तो वो जब दान ही दे दिया तो दान दी गई वस्तु पर ना हमारा अधिकार ना आपका अधिकार, वो मंदिर और मंदिर के लोगों की, मंदिर समिति की और मंदिर में काम करने वाले पुजारी पंडित जी लोगों की है, तो वो उनका मन, वो चाहे बेच दें उसको, खा जाएं उसको या फेंक दें उसको, हमारा उसमें क्या लेना देना। तो दोष की कहां से बात आएगी? दोष की बात उनके लिए आ नहीं सकती, क्योंकि वो वही दिन भर कर रहे हैं, उनका काम ही वही है, उनका काम ही वही है। तो अब ये उनकी मंशा कि वो उसका क्या करते हैं, वो बेच देते हैं, बेचते हैं तो बेचने वाला उसके बदले पैसा दे, ले, खरीदने वाला उसके बदले पैसा देगा, काहे का दोष किसी को? किसी को कोई दोष नहीं वहां पर। अब वो किस मद में है, हो सकता है पंडित जी लोगों को उनकी दक्षिणा मिल रही है, उनका मेहनताना मिल रहा है, और ये चावल उन्होंने बेच करके मंदिर के काम में लगा दिया, तो कहां दोष? कोई जरूरी नहीं। अब चावल मान लिया जाए पांच टन चावल आ गया, या पता नहीं, मैं तो बोल भी नहीं पाऊंगा क्या होता है मात्रा, मात्रा की मुझे थोड़ी जानकारी कम है, मतलब बड़ा मात, बड़ी मात्रा में चावल आ गया तो क्या करेंगे उसका? तो बेच के मंदिर में लगा दिया होगा, या जो करे, हम तो अच्छा ही सोचे उनके लिए, हम क्यों अपनी भावना बुरी करें, मंदिर में लगा देंगे, मंदिर का कोई काम वाम कर देते होंगे लोग, इसलिए करते होंगे ऐसा। आकांक्षा, हाँ चौरसिया जिन्हें पूछा है, यदि योगकारक ग्रह अस्त और मृत हो तो उनको शक्तिशाली शक्तिशाली कैसे बनाएं? उन ग्रह के रत्नों को धारण करके, उन ग्रह के मंत्रों को जप करके, उन ग्रह के रंग से संबंधित रंग के वस्त्र इत्यादि धारण करके। अनुपमा तिवारी जी ने पूछा है, यदि किसी स्त्री के पति की मृत्यु हो जाती है उसके बाद उसे बहुत सारी प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है, जैसे सफेद साड़ी इत्यादि, इन प्रक्रियाओं का कोई अर्थ है या सिर्फ लोकाचार? एक तो स्त्री असह्य दुख से गुजरती है, उस पर इतने सारे बंधन, क्या यह सब बंद नहीं होना चाहिए? जरूर होना चाहिए, परंतु पहले इस पर विचार होना चाहिए। एक काल में, एक समय में स्त्री सती प्रथा थी। सती प्रथा ने बाद में कुरीतियों का रूप ले लिया और फिर उसके बाद बड़े लोगों ने, जानकार लोगों ने उसको फिर बंद कराया। कुरीति यह थी कि पति के मरने पर जबरन महिला को जलने के लिए विवश किया जाता था। नोट करिए, जबरन महिला को जलने के लिए विवश किया जाता था पति के साथ, यह कुरीति थी। लेकिन क्या सती प्रथा के पीछे के अगर रहस्यों को समझें तो क्या वो बुराई था? समझिए इस चीज को। दशरथ जी ने राम जी के वियोग में प्राण त्याग दिया, क्या कोई अपराध किया उन्होंने? श्रवण कुमार के माता पिता ने अपने पुत्र के वियोग में प्राण त्याग दिया, क्या उन्होंने कोई अपराध किया? क्या कोई इस अपराध का दंड देगा?
नहीं देगा। उसी तरह से एक स्त्री अपने पति को इतना प्रेम करती है कि प्रेम पति के ना होने पर उसके जीवन में अब कुछ भी नहीं बचता, तो उसको मृत्यु के लिए जलने की आवश्यकता नहीं पड़ती, स्वतः ही वो अपना जान दे देती है। मतलब गला फांसी लगा के ना, बस उसने ध्यान किया और पति के साथ निकल ली। ये खेल था, ये प्रेम था, था शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, था। कुरीति बन गई, जबरन महिलाओं को जलने के लिए विवश किया जाने लगा। तो ये कुरीति थी, कुरीति थी। लेकिन पति के साथ, पति के प्रेम में, पति के लिए, अथवा पुरुषों ने भी कई जगह ऐसा किया कि प्रेम में स्त्री के जान दी उन्होंने, तो ये क्या दोष था, कोई पाप था? नहीं, ये प्रेम की पराकाष्ठा थी। दशरथ जी का प्रेम पराकाष्ठा था वो, कि राम जी के नाम में उन्होंने अपने पुत्र प्रेम में प्राण त्याग दिया। ये प्यार प्रेम की पराकाष्ठा थी। अब आ जाते हैं स्त्री की मृत्यु। अगर कोई स्त्री 60 वर्ष की हो और मृत्यु परांत उसे कहा जाए कि साल भर के बाद वो लाल लाल कपड़े, चूड़ी इत्यादि पहन के घूमे, शायद पता नहीं इसको कैसा लगेगा, मैं नहीं जानता। हो सकता है हमारी आंखें देखते देखते इस बात के लिए अभ्यस्त हो गई हैं कि वो महिला वैसे ही स्वरूप में दिखनी चाहिए। स्त्रियों के पति ना होने पर, अच्छा एक बात आपको यहीं पर बता दूं कि विवाह में सात वचन जो, जो वचनों का क्रम चलता है सप्तवचन का, वहां स्त्री और पुरुष दोनों के लिए वचन कराए जाते हैं, दोनों के लिए। तो वहां स्त्रियों के लिए भी एक वचन कराया जाता है, पुरुषों वाला भी वचन है और स्त्रियों वाला भी। उसमें एक वचन है कि जब मैं ना रहूं तो तुम्हें सजना संवरना नहीं होगा। और शास्त्रीय नियम कहता है कि पति के होने पर अगर स्त्री सोलहो श्रृंगार न करती हो, सुंदर दिखने का प्रयत्न ना करती हो, नोट करिए, स्त्री सुंदर दिखने का प्रयत्न ना करती हो तो यह पाप है, यह पाप है। पति के रहते, पति के सम्मुख स्त्री को सदैव सज धज करके सुंदर बन करके रहना चाहिए, यही पुण्य है। स्त्रियों का सबसे प्रिय क्या? केस, बाल। बाल मुड़ा लेना, बाल हटा देना। आपने जैसा कहा असह्य दुख से गुजरती है। जब कोई दुखी हो, जब कोई दुखी हो, उसको दो चार अच्छी बातें कह के उसके अंगों को स्पर्श कर लेना, छू लेना बहुत आसान हो सकता है। सोच के देखिए, नहीं जानकारी है इसका मतलब अनुभव की कमी कहूंगा कि अगर कोई दुख में दुखी हो और विशेष करके वो स्त्री हो जो कि भावुकता और कोमलता की प्रतिमूर्ति है, उसको गले लगाने की गलती करने लगना इत्यादि बहुत तरह की समाज में ऐसे गिद्ध बैठे हुए हैं जो इस मौके की तलाश में हैं। इस विषय को समझना होगा तो बहुत गंभीरता से समझिए। मैंने कहा कि जो भी प्रथाएं हैं उस प्रथाओं के पीछे रहस्य है। एक राजा एक वेश्या के पीछे बहुत दीवाना था, वेश्या ही थी या मैं नहीं जानता, वेश्या ही रही होगी, बहुत दीवाना था। उस वेश्या को राजा पर दया आई और उसको लगा कि राजा मेरे प्रेम में इस कदर पागल हो गया है कि इसको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। एक बार उस वेश्या को, कहानी सब जानते होंगे लोग, हो सकता है मेरे से गलती हो जाए, मेरे से अच्छा आप लोग कहानी जानते हैं। उसको दस्त लगी और उसने क्या किया कि अपने सारी मतलब जो मल था एक जगह इकट्ठा कर दिया और बहुत दस्त होने से चेहरा थोड़ा सा वैसा हो ही जाता है। उस दिन उस वेश्या ने श्रृंगार नहीं किया और जब राजा आया तो दिखाया उस राजा को कि उसका चेहरा लटका हुआ, कहा कि जिस चीज के प्रति आप आकर्षित होते हैं, जिससे आप, जिस सुंदरता पर आप मोहित होते हैं, देखिए वही है ये मल, इसी पर आप बहुत आकर्षित होते हैं। राजा को उस चीज से बड़ी घृणा हो गई और उसकी आंख खुल गई, इत्यादि बातें। तो स्त्रियों की जो सुंदरता है, जो आकर्षण की क्षमता है, वो समाज में किसी को भी आकर्षित कर सकता है। और फिर इस अवस्था में जो गिद्ध प्रवृत्ति के, बाज प्रवृत्ति के लोग हैं, इस मौके का लाभ उठाएंगे। या तो स्त्री अपने पिता इत्यादि के संरक्षण में हो और पिता इत्यादि उसकी जल्दी ही शीघ्र विवाह कर दे। एक समय में जब उस समय विवाह की स्त्रियों की प्रथा नहीं मानी गई थी, नहीं हो सकता उस समय क्या सोचा उन लोगों ने, लेकिन आज के समय में ऐसा है कि विवाह हो सकता है उसका, वो अगर उम्र उस तरह की उसकी है तो, तो विवाह की स्थिति में है तो उसके विवाह कर दें, वो अपने घर को चली जाए, तब बात ही खत्म, वो लाल रंग का पहने या जो भी पहने उसकी इच्छा। लेकिन जब तक ऐसा नहीं है तब तक, तब तक का क्या, तब तक जो बाज और गिद्ध प्रवृत्ति के लोग हैं वो तो उसके आसपास ही डोलेंगे। और हर जगह हर समय में ऐसे लोग रहे हैं कि वो उसके पास पहुंच करके ये सांत्वना देंगे कि तुमको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, मैं हूं, और वो किसी का नहीं है। तो ऐसे लोगों पर रूल कहता है कि स्त्रियों का, लड़कियों का स्वभाव कैसा होता है। मैंने पूर्व में भी बताया है कि बड़ी सुंदर सुंदर लड़कियों को आप देखेंगी कि देखने में कौवे जैसे लड़के और उनके प्रेम में वो फंस जाती हैं। कैसे? तो लड़कियों में एक बड़ी बुरी और कम, कमी वाली आदत होती है कि बहुत अच्छी बातें करने वालों के प्रति वो बहुत जल्दी आकर्षित हो जाती हैं। एक और बात, स्त्रियां लते की तरह होती हैं, जब वो किसी वृक्ष के तने, तन, तने पर वो चढ़ती हैं तो वो ये नहीं देखती कि वो नीम है कि बबूल है, वो कैसा है, बस उसको सहारा दिखाई पड़ता है, उस पर चढ़ जाती है। लते की तरह होती हैं। उनको बचाने के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए एक स्त्री जब सुंदरता में से अगर वो श्रृंगार को त्याग दे, एक सफेद वस्त्र धारण कर ले, जरा गौर से देखिए तो शादीशुदा स्त्री, एक सामान्य लड़की, एक शादीशुदा स्त्री, उसकी खूबसूरती दो तीन चार गुना बढ़ जाती है। एक स्त्री, लड़की शादी के बाद उसकी सुंदरता चार पांच गुना अधिक हो जाती है। देखिएगा तो आप तो स्त्री हैं तो आप जानती हैं, विवाह के बाद उसकी सुंदरता और जबरदस्त निखर जाती है।
लेकिन पति के ना होने पर यह सुंदरता नुकसान न कर दे, उसको उसकी क्षति ना हो जाए, समाज में इसके चलते गलत स्थिति ना फैल जाए, उसकी सुंदरता को कम करने के लिए कई स्त्रियों ने खुद से कई जगहों पर अपने केश मुड़ाने इत्यादि से संबंधित काम किए ताकि खूबसूरती को समाप्त कर दिया जाए। जो उनकी खूबसूरती के पीछे दीवाने होकर के आएंगे, कम से कम वो ऐसी गलती ना करें। उनको खूबसूरती चाहिए और तो कुछ चाहिए नहीं, तो उससे वो भागने लगेंगे। तो उनसे बचाव के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए हथियार अपनाए गए, और कोई कारण नहीं था। और आज भी इसकी आवश्यकता है, आज तो स्थिति और भी भत्स है, लेकिन हां, वो लड़की अपने भाई अपने पिता के संरक्षण में है और उसका पुनः विवाह इत्यादि कराया जा रहा है, तो फिर कोई चिंता नहीं, फिर वो जिस रंग का वस्त्र पहनना चाहे वहां तो फिर आप ही जानती हैं कोई जरूरत नहीं है। लेकिन जब तक ऐसा नहीं है, ये उसकी सुरक्षा के लिए जरूरी है। नहीं तो ऐसे लोग हैं जो ढाढ़स बंधाने के नाम पर आगे बढ़ जाते हैं। राहुल कुशवाहा जी ने पूछा है, मेरा मन बहुत करता है मंत्रों को जपना हर समय, भले ही स्नान न किया हो, चलते फिरते सोते जागते हर अवस्था में, पर घर में पूजा स्थल पर पूजा करने में झिझक रहती है, क्या यह सही है? अब ये तो बहुत अच्छी बात है, आप परमहंस होने वाली स्थिति में हैं, बधाई हो कि आप परमहंस हो गए, कि चलते फिरते इच्छा होती है और पूजा घर में झिझक। लेकिन हाँ, अच्छी बात है, ये तो अच्छी बात है कि आपको हर समय भगवान का मन करता है तो आप करिए, इसमें कोई बुराई नहीं है। और ये आईडी है, चलिए चिल्ड क्रिएटिविटी आईडी नहीं, नाम दे दिया करिए। इन्होंने लिखा है कि लड़कों को चांदी की रिंग शुक्र के लिए अंगूठे में पहनना लाभप्रद हो गया या कनिष्ठिका उंगली में? मैंने वैसे तो बताया था बाईं हाथ की कनिष्ठिका उंगली में, कुछ लोग अंगूठे में भी पहनना पहनाना पसंद करते हैं। देख लीजिए जैसी आपकी इच्छा, जो आपको सही लगे आप कर सकते हैं। वैसे मैंने कहा था कनिष्ठिका उंगली छोट में बाएं हाथ के। नीता नीथा टीपी ये नाम है। किसी भी माला का प्रयोग एक से अधिक देवी देवताओं के मंत्रों का जप करने हेतु किया जा सकता है अथवा एक माला पर एक ही देवी देवताओं के मंत्रों को जपना चाहिए। उदाहरण इन्होंने कई सारा दिया है। एक ही माला पर जो आपका माल, आपकी माला है उस पर आप जितने चाहे मंत्र जप सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्रभा शंकर गुप्ता जी ने पूछा है कि प्रदोष व्रत क्या शनिवार से ही प्रारंभ करना चाहिए, किसी अन्य दिन से भी प्रारंभ किया जा सकता है? कुछ लोगों से मैंने सुना है कि प्रदोष की शुरुआत हमेशा शनिवार से ही करनी चाहिए। देखिए, आरंभ कोई कार्य करने के लिए शनि मंगल का दिन सर्वथा श्रेष्ठ माना गया है, और जबकि कुछ लोगों का मुहूर्त यदि आप शुक्र का करना चाहते हैं तो देखिए किसी दिन विशेष का अगर आप व्रत प्रारंभ करना चाहते हैं, जैसे गुरु का व्रत करना चाहते हैं तो रविवार से प्रारंभ करेंगे नहीं ना, गुरुवार से ही करेंगे। प्रदोष का क्या है कि सायंकाल का समय होता है, शनि के सायंकाल में शनि का बल बढ़ जाता है, भोलेनाथ की आराधना। अब मान लीजिए कि कोई मुहूर्त विशेष आया और सोमवार का दिन पड़ गया, तो क्या ऐसा नहीं है कि आप प्रारंभ नहीं कर सकते? बिल्कुल, शुक्ल पक्ष है, शुभ मुहूर्त है, बिल्कुल कर सकते हैं। वैसे शनिवार का दिन और मंगलवार का दिन कार्य आरंभ के लिए बढ़िया माना गया है। मनीष प्रजा मनीषा प्रजापति जी ने पूछा है, सूर्य ग्रहण में महामृत्युंजय मंत्र के जप के पश्चात मंत्र का हवन करना आवश्यक है? यदि है तो कब और कैसे करने करें? मतलब ग्रहण के पश्चात या ग्रहण समय अवधि में हवन करना होगा? ग्रहण के काल का कोई भी मंत्र, उसमें हवन की कोई आवश्यकता नहीं होती और हवन तो किया ही नहीं जाना चाहिए।
ये कर्मकांड है और सूतक काल होता है। सुशील कुमार जी ने पूछा है, आजकल के नवयुवक बहुत जल्दी जीवन से हताश निराश होकर के आत्महत्या का करने का प्रयास करते हैं, janmkundali में ऐसे कौन से महादशा, अंतर्दशा इत्यादि परिस्थिति उन्होंने कहा है। देखिए, आजकल चाह इतनी ज्यादा हो गई है और उसको पाने के बाद उस पर बने रहना, हमारी चाह भी बहुत बड़ी है और उस पर हम हमेशा ऊंचाई पर, तो कई सारी ऐसी स्थितियां हैं जिससे हताशा और सही ज्ञान नहीं मिल रहा है, सही मार्गदर्शक, सही पथ प्रदर्शक हमारे नहीं हैं, तो बस इसी के कारण गलत स्थिति उत्पन्न हो रही है और उसमें युवक आत्महत्या जैसी गलती कर ले रहे हैं। मानसिक अशांति तो सबको है, एक तो सिनेमा इत्यादि देख करके, गलत संगति इत्यादि के कारण कई सारे कारण हैं और इन सभी गलतियों के कारण आजकल ये एक फैशन सा बन गया है, आत्महत्या करने का फैशन, फैशन है ये और कुछ नहीं। इसमें बहुत हद तक सिनेमा इत्यादि भी उसकी बड़ी अहम भूमिका है, इंटरनेट और सिनेमा की अहम भूमिका। क्या करें, बस आत्मविश्वास को बली करें, माता पिता सही मार्ग प्रदर्शन कराएं। जरूरी नहीं कि सब कोई सौ पर ही होगा, नीचे भी रह करके उतनी ही और उतने ही अच्छे से जीवन को जिया जा सकता है। खैर, शास्त्री लखनपाल शर्मा जी ने पूछा है, जब भी कोई कर्मकांड पूजा आदि करें या करवाएं तो कर्म पात्र एक ही होना चाहिए या दो, आत्म पूजा और देव पूजा? जी, हर जगह कर्मकांड में दो ही होना चाहिए, देवता के लिए अलग होना चाहिए और अपने लिए अलग। विवेक शर्मा ने पूछा है, सूतक काल में भगवान की पूजा करें, करने का क्या तरीका होना चाहिए? क्या सूतक काल में puja paath नहीं करना चाहिए? कौन सा सूतक काल? हालांकि दोनों ही सूतक काल में कर्मकांड वर्जित है, परंतु कौन सा सूतक काल? ये सामान्य जो ग्रहण वाला सूतक काल है वो वाला, या जनना या मरना शौच वाला सूतक काल? जनना मरना शौच वाला सूतक काल में मूर्ति इत्यादि बिल्कुल नहीं छूनी चाहिए, और इस वाले सूतक काल में ग्रहण वाले में मंत्र जप कर सकते हैं, कर्मकांड आप नहीं कर सकते हैं। और लोकेश शर्मा जी ने पूछा है, हवन की विधि आपने बताई थी, आपके अनुसार ब्रह्मा जी, इंद्र आदि देवताओं का, हनुमान जी का आदि देवताओं का हवन नहीं किया जाएगा, आहुति नहीं देनी चाहिए, और किन देवी देवताओं की आहुति देनी अनिवार्य है? मेरा संशय दूर करें। मैंने नवरात्रि में आपके बताए अनुसार हवन किया था, पर यहाँ अन्य पंडित जी कहते हैं इंद्रदेव ब्रह्मदेव बिना हवन कैसा? जी हाँ, हवन के प्रारंभ में इन सभी देवताओं को कर दे देना चाहिए या अंत में भी दे दें तो चलेगा। वैसे इंद्र और ब्रह्म को प्रारंभ में ही दिया जाता है, देने का क्या विधान है, लेकिन अगर आप नहीं दिए और पंडित जी ने कहा तो क्या मतलब, तो ठीक है, उनकी बात उनको छोड़ दीजिए, उनकी बात उनको प्रिय नहीं जानते थे और कर दिए तो कोई बात नहीं, जानते हैं तो उनका भी ध्यान करके इंद्रादि देवताओं का, ब्रह्म देवताओं का, अंत में वहां के क्षेत्र के सभी देवताओं का, सबका ध्यान करके एक आहुति, ये सबके नाम से एक आहुति दे देनी चाहिए। आहुति मतलब भोजन। आपने दूर दूर से सारे लोगों को निमंत्रित किया और अपने आसपास के लोगों को छोड़ दिया तो भी तो काम नहीं बनेगा, इसलिए कहा सबको आहुति दीजिए तो ठीक है, अच्छी बात वो कह रहे हैं। लेकिन ये कह रहे हैं कि जो दे दिया तो मतलब ही नहीं, तो वो शायद इसके बारे में जानकारी नहीं रखते। बिल्कुल दे दिया तो अच्छी बात है और उसका लाभ मिलेगा आपको, नहीं जानते थे अब जान गए तो कर लीजिएगा। प्रिय दर्शकों, इतने ही प्रश्नों को लेकर के मैं आज आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ था। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, कल मुलाकात होगी लाइव फेसबुक पर शाम आठ बजे। तब तक के लिए नमस्कार।